Hello everyone, welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग यानी food and consumer protection department government of Bihar की फुल वैकेंसी जो है निकल के बहुत मतलब सात दिन पहले ही निकला है और अप्लाई हो रहा है। लेकिन बहुत सारा जानकारी जो है लेने के लिए बहुत सारे कैंडिडेट जो है मैसेज कर रहे थे, तो इसलिए ये वीडियो बनाया गया, क्योंकि बिहार सरकार की जो भी वैकेंसी होता है तो सभी को डाउट हो जाता है और मतलब अलग अलग तरीके से चार्ज दिया जाएगा, कैसे होगा क्या होगा, तो आप सारा चीज़ इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर देंगे। और अभी डेट भी है, जो अप्लाई नहीं किए हैं तो वो अप्लाई भी कर दें। और इस जॉब के रिगार्डिंग अगर कोई एडवांस या कुछ भी अभी उस तरह का पेमेंट वगैरह सर्विस वगैरह करके लिया जा ले रहे हैं तो उस तरह से आप सर्विस ना करवाएँ तो ज़्यादा बेटर रहेंगे, फ्रॉड से बच सकते हैं, क्योंकि अभी इस पर कुछ भी काम नहीं हो रहा है और ना ही इसका भी एग्जाम डेट आया हुआ है, ना ही कुछ, अभी ओनली फॉर जो है अप्लाई प्रोसेस हुआ है और अप्लाई में भी जो है इसका कुछ कुछ चेंजिंग हो सकता है, तो ये देख लेंगे। और सबसे पहले ये बता दें, ये जॉब जो है संविदा पर नहीं है, बिल्कुल परमानेंट होने वाला है। इसमें विज्ञापन में आपको क्लियर पता चल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारी टीम की मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो एक एक डिटेल्स में देखेंगे क्या कैसे है पूर्ण रूप से। तो खाद्य एवं उपभोक्ता उपभोक्ता संरक्षण विभाग बिहार सरकार का जो वैकेंसी है ये आपको ग्यारह बारह दो हज़ार बाईस से नोटिफिकेशन विज्ञापन आया हुआ है। विज्ञापन संख्या वगैरह सारा चीज़ है mention. Bihar state food and civil supplies corporation limited के अधीन। अब यहाँ पे जो है पोस्ट वगैरह कौन कौन है वो देख लेंगे। सहायक प्रबंधक, सहायक लेखा पदाधिकारी, लेखापाल, गुणवत्ता नियंत्रक एवं निम्न वर्गीय लिपिक, यानी निम्न वर्गीय लिपिक में जो है सारे जनरल पोस्ट आ जाते हैं, जो भी ऑपरेटर लेवल के रहते हैं, एमटीएस लेवल के रहते हैं, तो वो आ जाते हैं डिपार्टमेंट का। तो निम्न वर्गीय लिपिक के पदों पर नियुक्ति हेतु लिखित परीक्षा के आधार पर पैनल निर्माण से संबंधित आवश्यकता सूचना, तो जो है पैनल के अकॉर्डिंग जो है इसका लिस्टिंग होगा, उसके अकॉर्डिंग एग्जाम वगैरह सारा प्रोसेस होगा। तो इसमें देखते हैं बिहार सरकार खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के यही सारा चीज़ दिया हुआ है नोटिफिकेशन के according. Bihar state food and civil supplies corporation limited द्वारा पत्रांक ये सब है। यहाँ पे विशेष कुछ नहीं, ऑनलाइन आवेदन के माध्यम से किया जाएगा। और सेकंड जो है पोस्ट वगैरह का चर्चा किया गया है, तो अलग अलग तरह का जो है पोस्ट यहाँ पे पदों की संख्या हो गया ये कॉलम में आप ये पीडीएफ ले सकते हैं मैसेज करके। और पद कोड दिया हुआ है। और यहाँ पे जो है संवर्ग का नाम, सहायक मतलब किस पोस्ट के लिए है, सहायक लेखा पदाधिकारी, कितना पद है, टोटल ट्वेंटी है। अब इसमें जो है इनकम क्या है, लेवल सेवन है, लेवल सेवन ये भी है। ग्रेड पे जो है इसी इसे ही कोई लेवल के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो उसके बाद पद हेतु शैक्षणिक योग्यता जो है आपका अलग अलग तरीके से किस पोस्ट में क्या है वो आप भर सकते हैं, जो आपका ऑनलाइन में सारा चीज़ शो करेगा, तो आप देखते हुए ऑनलाइन भर सकते हैं। तो साइबर में जाके आप अगर अच्छे से नहीं होता है तो साइबर के थ्रू आप भरा सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं अच्छा आसानी से। लेकिन निम्न वर्गीय लिपिक जो 133 है और लेवल टू इनका सैलरी यानी थर्टी थाउजेंड प्लस ही मिलेगा। और किसी भी ये जो है जनरल है, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से जो आपका स्नातक इंटर भी और ग्रेजुएशन वगैरह किए हैं और टाइपिंग है तो आसानी से आप भर सकते हैं इसके लिए। और उसके बाद जो है आपको इसमें जाति वगैरह पे के पे भी जो है आपको छूट मिल सकता है थोड़ा बहुत। तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दिव्यांग वगैरह के लिए भी हैं, तो आप देख सकते हैं जो। उसके बाद का जो है डिटेल्स, अगर एज लिमिट की बात किया जाए तो आयु सीमा जो है यहाँ पे अच्छा खासा दिया हुआ है। न्यूनतम आयु जो है मिनिमम एक एक दो हज़ार बाईस को जो है आपका इक्कीस वर्ष होना चाहिए और अधिकतम आयु का वही होगा जो समय समय पर राज्य सरकार द्वारा निर्धारित की जाएगी। तो अनारक्षित यहाँ पे सिंपल है, थर्टी सेवन वर्ष जो है मतलब सैंतीस साल अनारक्षित वर्ग जो है पुरुष के लिए सैंतीस वर्ष और पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पुरुष एवं चालीस वर्ष। तो एज जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए।
तो जैसा कि हमने पहले डिसाइड बताया था वीडियो में, जो बहुत कुछ इसमें चेंजिंग हो सकता है, तो इसीलिए बताया गया था कि नोट जो है यहाँ पे जो सूचना में बताया गया है, विज्ञापित पदों की संख्या आवश्यकता अनुसार घट या बढ़ सकती है। तो ये चीज़ जो है आप ज़रूर डिसाइड करें कि ऐसा अगर घटाना बढ़ाना हो सीट का तो वो पहले ही डिसाइड करके क्यों ना ये लोग मतलब नोटिफिकेशन या विज्ञापन निकालते हैं, जो ऐसा कंडीशन लाना पड़ता है। और आगे सुनिए, जैसा कि खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग बिहार पटना को बिना किसी पूर्व सूचना या इसका कारण बताए पूरी नियुक्ति प्रक्रिया या विज्ञापन या किसी चरण को रद्द करने का अधिकार सुरक्षित है। तो ये भी चीज़ क्या है, कैसे है, कितना गलत है और कितना सही है, आप कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं ये। लेकिन इस पर हमारा डिस्कशन यही है, बहुत सारा गलत है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो है एक तो वैसे ही वैकेंसी के लिए जो इस जॉब के लिए अप्लाई चार्ज भी आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा है, और इस टाइप से जो रद्द कर देना ये ये सब चीज़ बहुत ही इलीगल वर्क होता है एक सही कैंडिडेट के लिए। तो और आगे आप भी कमेंट कर सकते हैं इस प्रकार, और आगे देखते हैं क्या है कैसे है प्रोसेस।
वैसे देख सकते हैं। उसके बाद जो है ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार करना है, वेबसाइट वगैरह सारा चीज़ दिया गया है। आवेदन भरने, आवेदन पत्र भरने से संबंधित निर्देश, ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु अभ्यर्थी परिषद के इस पे वेबसाइट पे जाकर जो है online portal of food and civil supplies corporation limited पे लिंक पर क्लिक करके आप भर सकते हैं सारा चीज़। और स्टेप बाय स्टेप इस पीडीएफ में सारा चीज़ दिया भी है, आप आसानी से भर सकते हैं। ईमेल आईडी और जो है मोबाइल नंबर ध्यान दें जो वो अच्छे तरीके से भरे, क्योंकि वो जो है आपका हमेशा ध्यान में रहना चाहिए और लिख के रख लें। तो रजिस्ट्रेशन के बाद जो प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नंबर तथा पासवर्ड एवं अन्य संबंधित सूचनाएं एवं ईमेल आईडी जैसा बताया कि मोबाइल नंबर पर भेजी जाएगी। ऑनलाइन आवेदन में अंकित ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर एवं प्राप्त प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन नंबर जो है पासवर्ड कर सुरक्षित रखना है आवेदक को की जिम्मेदारी होगी। तो इसके बाद जो है स्टेप टू में जो है बेसिक डिटेल्स अपना भर देना है। सफलतापूर्वक रजिस्ट्रेशन को हो जाने के बाद जो है ये तो हो गया। उसके बाद step third, total step by step आप पढ़ के इसे आसानी से फॉर्म भर लें, या नहीं तो साइबर में जाके आसानी से भर लें, अपने से गलती होने की ज़्यादा संभावना हो सकती है। अब इसमें जो है किस कितना आपको पेमेंट लग जाएगा टोटल फॉर्म फिलअप वगैरह का, तो जैसा कि देख लीजिए उपभोक्ता विधि परीक्षा शुल्क जो है आपको अत्यंत पिछड़ा वर्ग या पिछड़ा वर्ग या कमज़ोर वर्ग सभी के लिए जो है, महिला वर्ग के लिए भी जो है बारह सौ रुपये रखा गया है। और राशि शुल्क उसके बाद जो है अनुसूचित जाति मतलब जनजाति के रूप में और महिला अभ्यर्थी एवं दिव्यांग कोटि के पुरुष महिला अभ्यर्थी के लिए छः सौ रखा गया है। तो ये देख लें छः सौ और बारह सौ यानी डबल का अंतर हो चुका है इसमें, और बहुत फिर भी बहुत ज़्यादा है छः सौ और बारह सौ एक स्टेट लेवल की वैकेंसी के लिए बहुत ज़्यादा है। वैसे आप कमेंट कर सकते हैं इतना फॉर्म फिलअप भी फ़ी रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा है। और अभी बारह सौ रुपये तो है, उसके बाद कितना फॉर्म फिलअप होगा और कितना का होगा वो भी गारंटी नहीं है इस टाइप की जॉब में, तो इतना फ़ीस नहीं रहना चाहिए हमारे अकॉर्डिंग। उसके बाद जो है जो भी है, लेकिन आप फॉर्म फिलअप कर ले बिहार के लिए है और मतलब अच्छा से तैयारी है तभी आप फिलअप करें, नहीं तो फालतू का इसमें भर के कोई फ़ायदा नहीं है। और मैक्सिमम जो है अगर आप भर रहे हैं तो पटना लोकेशन थे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। उसके बाद जो है सेवन्थ में जो है ऑनलाइन आवेदन भरने के क्रम में अगर किसी अभ्यर्थी द्वारा किसी प्रकार की गलत अगर कुछ प्रविष्टि हो जाती है तो उसका एक डेट दिया गया है, उस डेट पे जो है लास्ट डेट वगैरह क्या है वो भी हम क्लियर कर देते हैं। जैसे कि रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु जो है आपको तेरह बारह से ये स्टार्ट हुआ है 2022 से और लास्ट जो है दो एक दो हज़ार तेईस तक चलेगा। तो अभी भी डेट है, जो नहीं भरे हैं भर सकते हैं आसानी से, जिसकी जिसका तैयारी एक अच्छे लेवल पे है, और जो नहीं भी है अलग अलग तरीके से काम वर्क वगैरह कर सकते हैं, तो इसमें आप भर सकते हैं फॉर्म। उसके बाद जो है यहाँ पर रजिस्टर्ड अभ्यर्थी द्वारा आवेदन भरने के परीक्षा शुल्क जो है भरना है आपको इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक भर देना है, लेट होते हुए भी। उसके बाद जो है आपको जो रजिस्ट्रेशन वगैरह कुछ अगर गलती हो जाता है फॉर्म वगैरह तो ऑनलाइन आवेदन पत्र सुधार करने की जो तिथि है छः एक दो हज़ार तेईस से आठ एक दो हज़ार तेईस तक दिया जाएगा। यानी लास्ट दो एक दो हज़ार तेईस तक फॉर्म भरने का और छः एक दो हज़ार तेईस से आठ एक नहीं छः सात आठ तीन दिन आपको दिया जा रहा है। तो इस तरह से जो है सारा डिटेल्स आप समझ लिए, फॉर्म फिलअप वगैरह किस हिसाब से होगा और सारा डिटेल्स। यदि आपको इस जॉब के रिगार्डिंग और भी कोई डिटेल्स जानना हो तो आप आसानी से हमारे दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। और विशेष मतलब फुल कंप्लीट डिटेल्स जानकारी लेने के लिए जो है किस तरह से क्या होगा और अपडेट तो मिलते रहेगा इस टाइप का। अगर कुछ भी प्रॉब्लम्स या किस तरह का किसी भी तरह का अपडेट होता है इस, इस टाइप की जॉब्स रिगार्डिंग तो आपको अपडेट मिलता रहेगा इस चैनल के माध्यम से। और विशेष डिटेल्स के लिए हमारा प्रोसेस को फॉलो करके आप आसानी से सर्विस ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आशा करते हैं कि आप वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिए होंगे।